So right guys, welcome back to another video and I hope आप सब अच्छे से होंगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे ANIMAL KINGDOM के बारे में। ANIMAL KINGDOM से डायरेक्टली neet में कैसे क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं, लाइन टू लाइन आपको बताऊंगा, एक एक एग्जांपल के साथ आपको समझाऊंगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस कैसे फ्रेम होते हैं और कौन से पॉइंट ऐसे हैं जो आपको याद करने वाले हैं और कौन से पॉइंट ऐसे हैं जो जिससे neet 2024 में आपका क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है। सो वीडियो का एंड तक जरूर देखना और इस टाइप के अगर आपको बाकी टॉपिक्स पे भी वीडियो चाहिए होगी तो ज़रूर मुझे बताना, I will do it for you. So let's start.
So let's start the ANIMAL KINGDOM. इसमें मैं अभी NCERT से आपको वो वाले पॉइंट्स हाईलाइट करूंगा जहां से there is a maximum chance कि आपका neet 2024 में क्वेश्चन आने वाला है। ठीक है, देखिए ये बेसिक्स को मैं नहीं पढ़ूंगा इसमें यहाँ पे कि सिमेट्री क्या है, डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक्स हैं, उस पर मैं बिल्कुल नहीं जाऊंगा। अभी मैं सिंपल डायरेक्टली उस चीज़ पे आऊंगा कि जहां से आपको क्वेश्चन बनता है। देखो सीलोम वाले टॉपिक में आपको सबसे ज्यादा चीजें पता है क्या याद रखनी है, जो एग्जाम्पल्स मेंशनड होती है ना, जैसे ये सीलोमेट प्लेटी हेलमिन्थ्स की एग्जाम्पल मेंशनड है, so you have to keep in mind कि प्लेटी हेलमिन्थ्स में जो जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं, मैं अभी आपको बताऊंगा आगे, आपको उनके नाम याद रखने हैं ताकि अगर क्वेश्चन आएगा which of the following is not a platyhelminths, so you should know that कि कौन सा है और कौन सा नहीं है। ठीक है, बाद में सेगमेंटिज्म, सेगमेंटेशन जो है उसको भी आपको मतलब डेफिनेशंस आपको याद नहीं रखनी है ज्यादा। इस फ्लो चार्ट को आप एक बार देख सकते हैं, ये किंगडम वगैरह मल्टी सेलर, ये आप इसको एक बार गो थ्रू करना, रीडिंग करना। ठीक है, उसके बाद जो मेन चीज आता है ना, that is आपका फाइलम्स। ठीक है, फाइलम्स में आपका पोरिफेरा वगैरह, इसमें आपका जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसमें आपका नेमिंग ऑफ द स्पॉन्ज होता है। जैसे यूस्पॉन्जिया बाथ स्पॉन्ज कॉमन नेम है, इसका स्पॉन्जिला फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है। ठीक है, ये सब आपका आता है। बाकी इसमें आप रीडिंग्स करेंगे, इसके जो अलग से फीचर्स होते हैं वो भी आपको आइडेंटिफाई करने हैं। बाकी डिटेलिंग मैं आपको कल लाइव लेक्चर में बता दूंगा, वो आप चेक कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। सो नेक्स्ट हमारे पास सीलेंट्रेट आता है, ठीक है, जिसका दूसरा नाम नाइडेरिया होता है। इसमें आपको डायग्राम्स देखनी है। ठीक है, आपको इतना पता है कि इसके दो लाइफ फॉर्म्स होते हैं, पॉलिप और मेड्यूसा। तो पॉलिप का एग्जाम्पल आपको एडम्शिया याद रखना है, मेड्यूसा का ऑरेलिया रखना है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद उसके बाद में लाइफ ऑल्टर मतलब पॉलिप टू मेड्यूसा जब फेज होता है उसमें कौन सी सिलेंड्रिकल फॉर्म्स है, कौन सी सिसाइल है, इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है। ये मैं आपको अभी Direct NCERT क्वेश्चंस बता रहा हूँ कि कहाँ से यहाँ से फ्रेम हो सकते हैं।
So just an update for you, मेरा जो next live session on unacademy होगा that is on 1st January रात 9 बजे, एंड वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, आप वो ज़रूर चेक करना एंड क्लास अटेंड करना। एंड क्लास में आपको जो भी डाउट रहेगा, कुछ भी पूछना होगा तो आप वहाँ पे ज़रूर पूछ सकते हैं। सो अभी कंटिन्यू करते हैं।
ठीक है, एग्जाम्पल्स अगेन वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर, एडम्शिया आपका सी एनिमोन, फाइन, पिनेचुला आपका सी पेन है, गोर्गोनी आपका सी फैन है। ठीक है, ब्रेन कोलर, आपको ये सब चीजें ध्यान में रखनी है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। Then आपका टीनोफोरा आता है। ठीक है, ये सी वॉलनट्स या कॉम जेलीज भी कह सकते हैं इनको। ठीक है, इनकी जो है बायोलुमिनेसेंस एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, टू एमिट लाइट, ठीक है, जो टीनोफोर्स में देखी जाती है। अब आपको फॉर एग्जांपल क्वेश्चन आ सकता है, which of the following organism exhibit वन आंसर एक होगा टीनो टीनोप्लाना या सॉरी एक होगा टीनोप्लाना, दूसरा हो सकता है ब्रेन कोरल, तीसरा हो सकता है ये गोर्गोनिया हो सकता है, दूसरा हो सकता है स्पॉन्जिला, ठीक है। तो आंसर आपका रहेगा टीनोप्लाना, फाइन। इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं, इसलिए आपको एग्जांपल्स याद रखनी है। फिर प्लेटी हेलिमेंट्स आपके फ्लैट फॉर्म्स होते हैं, फाइन। इसमें आपको टेप फॉर्म की एग्जांपल याद रखनी है और फेशियोला लीवर फ्लूक आपको एग्जांपल याद रखनी है, फाइन, ठीक है। इसके बाद आपका जो इसकी एक मतलब आपकी इसको डायग्राम भी एक बार आप देख सकते हो। और इसमें ये आपको पॉइंट याद रखना है कि जो फ्लैट फॉर्म्स होते हैं उसमें प्लेनेरिया की जो हाई रिजनरेशन कैपेसिटी होती है, फाइन। नेक्स्ट हमारे पास एग्जांपल आती है एस्की हेलिमेंट्स की, जिनको हम राउंड वॉर्म्स भी कहते हैं, ठीक है। इसमें एक और चीज़ है, आपका एलिमेंट्री कैनाल है वो कंप्लीट है, ठीक है, वेल डेवलप्ड फेरिंग्स है इसमें। तो सेक्सेस इसमें सेपरेट है, डाइशियस है। तो उसके बाद इसकी example round worm, Wuchereria, filarial worm जिसको कहते हो, एनसाइक्लोस्टोमा जो आपका हुक वॉर्म होता है, ठीक है। इसमें आपका एज सच और कोई इंपॉर्टेंट अभी नहीं है, मतलब यहाँ पे आपका तो दिख रहा है कि स्यूडोसिलोमेट एनिमल्स है। हाँ, इस पॉइंट को आप ज़्यादा ध्यान में रख सकते हैं कि ये स्यूडोसिलोमेट है, इस वाले पॉइंट को ध्यान रख सकते हैं आप, फाइन। उसके बाद आपका एनालिड आता है। एनालिड में आपके जो मार्किंग फीचर है, their body surface is distinctly marked out into segments और मेटामेर्स, फाइन। ये इसका इंपॉर्टेंट uh, मतलब हम कह सकते हैं डिस्टिंग्विशिंग फीचर है। एक्वेटिक एनालिड्स जो हमारे नेरीज हैं उनमें लिटिल अपेंडेजेस होते हैं जिनको पैरापोडिया कहते हैं, विच हेल्प इन स्विमिंग। अब देखो, अब इसमें अगर क्वेश्चन यहाँ से बनता है तो किस तरह बनेगा, पैरापोडिया पे क्या होगा, एग्जामिनर आपसे पूछेगा which of the following organism contains parapodia, ठीक है, जिसमें आपको एक एग्जांपल आपका नेरीज होगा, दूसरा एग्जांपल आपका एस्कैरिस हो सकता है, एनसाइक्लोस्टोमिया हो सकता है और वुचरेरिया हो सकता है। अगर आपने एग्जांपल्स पढ़ी होंगी तो यू विल नो दैट कि नेरीज इसका आंसर है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें पैरापोडिया प्रेजेंट है और पैरापोडिया किसकी डिस्टिंग्विशिंग फीचर है, वो एनालिड्स का है, ठीक है। क्योंकि बेसिक फीचर्स तो आपको सब पता है कि कौन फ्रेश वाटर है, कौन बायलेटरल सिमेट्री किसमें क्या है, ये सबसे क्वेश्चन नहीं आता है। क्वेश्चन वहां से आता है कि जो एक फाइलम को अलग डेफिनेशन देता है, ठीक है। इस वीडियो में मैं जरा शॉर्ट में बोल रहा हूँ, बाकी मैं अगर आपको पसंद आए तो definitely I will make more videos like that, तो उस पर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। फिर हमारा ऑर्थोपोड आता है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर बहुत सारे एनिमल ये वेराइटीज ऑर्गेनिजम्स की है, ठीक है, जिसमें आपका एक्सक्रीशन होती है थ्रू माल्फिजन ट्यूब्यूल्स के थ्रू होती है, ठीक है। उसके बाद आपका बॉडी में हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन होता है, जॉइंटेड अपेंडेजेस प्रेजेंट है। इसमें आपको आपका जो एक एग्जाम्पल्स हैं उसमें आपको ये सब याद रखना है जो मैं आपको हाईलाइट कर रहा हूँ कि ये सब इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल किसी भी फाइला, क्योंकि you don't have to miss that. Then the second largest phyla mollusc है, क्योंकि देखो ऑर्थ्रोपोड का तो सबको पता है लार्जेस्ट है, बट सेकंड लार्जेस्ट का मोलस्क है। उसमें आपका जो ये है ना, the mouth contains a file like rasping organ for feeding, that's radula. इस पे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि रेड्यूला किस ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होता है, एग्जाम्पल दे के बाकी फाइला से कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल में इसका आपका पाइला हो गया, एप्पल स्नेल, पिनेक्टेडा हो गया, सीपिया हो गया, उसके बाद ऑक्टोपस हो गया, लोलीगो हो गया। आप अब बोलोगे कि सर इसमें आपको नाम कैसे याद रखने, but you have to do it, ठीक है। देन आपके पास इकाइनोडर्म्स में the most distinctive distinctive feature of echinoderms is the presence of water vascular system. ये ध्यान रखना, ये बहुत डिस्टिंग्विशिंग फीचर है इसका, ठीक है। इसमें आप एग्जांपल देख लो, इकाइनस देख लो, एंटीडॉन देख लो, ये सब चीजें। देन हमारे पास हेमिकॉर्डेट्स आता है, वॉर्म लाइक मरीन एनिमल्स हैं, ठीक है, ठीक है। The body cylindrical and compose of proboscis, collar and trunk, fine. Development is direct, sexes are separate. तो Balanoglossus and Saccoglossus are the examples. Then comes the chordate phylum. So I hope this video was enough for you and you आपको बहुत कुछ समझ आया था इससे। हाँ, फर्दर मैं आपको बस एक दो चीज़ें और बताना चाहूँगा आप में। यूरोकॉर्डेट के आप एग्जाम्पल याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है यूरोकॉर्डेट में, ठीक है। अब इसमें आप याद रखना, फाइलम कॉर्डेटा भी तीन फाइलम में डिवाइड है, यूरोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा एंड वर्टिब्रेटा, ठीक है। तो कॉर्डेट्स एंड वर्टिब्रेट्स दो अलग अलग चीज़ें होती हैं। इस पे आपका मतलब एक्सप्लेन अभी रीजन नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो मुझे शॉर्ट रखनी है। तो यूरोकॉर्डेटा एंड सेफेलोकॉर्डेटा को प्रोटोकॉर्डेट्स भी कहते हैं एंड एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं। ये चीज़ आप बहुत ध्यान से याद रख लेना कि एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं यूरोकॉर्डेट एंड सेफेलोकॉर्डेट, जिनको हम प्रोटोकॉर्डेट्स कहते हैं। यूरोकॉर्डेट्स में नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है लार्वल टेल में, ठीक है। While in cephalochordate it extends from head to tail region, ठीक है, और थ्रू आउट लाइफ रहता है। एंड इसमें इसकी एग्जांपल्स भी आप याद कर सकते हैं, ठीक है। इसका कहने का मतलब ये क्या था, एक्सक्लूसिवली मरीन। देखो आपसे कोई भी चार ऑर्गेनिजम्स के नाम बोलेंगे और उन्हें बोलेंगे इनमें से proto which of the following is a chordate and exclusively marine animal, तो आप उस टाइम पे यहाँ पे अगर एसिडिया, सेल्पा, ब्रांकियोस्टोमा, लेंसलेट, इन सब के नाम होंगे तो याद रख, याद रख सकते हैं और आपको समझ आ जाएगा। So that was all for the video. बाकी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अगर आप कमेंट करोगे तो मैं ऐसे ऐसे और सब टॉपिक्स के आपको लाइन टू लाइन क्वेश्चंस बताऊंगा। सो आई होप आपको वीडियो से काफी हेल्प हुआ and thank you so much for the watching. Do subscribe the channel.